नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, जैसा कि हम पिछले 10-12 दिनों से एनालाइज करते हुए आ रहे थे कि मार्केट एक रेंज बना रहा है और मैं क्लियर बता रहा था कि मार्केट जैसे ही 755 777 के ऊपर निकलेगा तो एक वन वे रैली दे सकता है, जिसमें हमारा पहला टारगेट था पैंतालीस हज़ार के आसपास का और दूसरा टारगेट था हमारा पैंतालीस हज़ार चार सौ के आसपास तक का। मार्केट ने ये दोनों ही टारगेट हमें लास्ट लास्ट टू डेज़ में ही अचीव करा दिए थे। और दोस्तों, अगर आज हम देखें तो मार्केट ने आज इस रेंज का जो टारगेट बनता है वो भी आज अचीव करा दिया है। चलिए मैं बताता हूँ कि रेंज का टारगेट कैसे निकाला जाता है। अगर हम देखें, मार्केट ने रेंज बनाई हुई थी पैंतालीस हज़ार सात सौ पचास के आसपास की और नीचे की तरफ चौवालीस हज़ार नौ सौ पचास के आसपास, यानी ऊपर चौवालीस हज़ार सात सौ पचास और नीचे की तरफ तिरालीस हज़ार नौ सौ के आसपास की ये रेंज लगभग लगभग देखें तो हम साढ़े आठ सौ पॉइंट की है। ये रेंज बनी हुई थी। अब मार्केट के लिए रेंज का जो टारगेट था वो यहाँ पर था, यानी कि 600 के आसपास, 611, 622 या 588 के आसपास का इस रेंज का टारगेट था। मार्केट ने आज इस रेंज का भी टारगेट हमें अचीव करा दिया है। अब हो सकता है दोस्तों मार्केट कल के सेशन में अपने आप को सस्टेन करे, अपने आप को रोके या trap भी कर सकती है। तो कल हम छोटी क्वांटिटी से ट्रेड लेंगे और ट्रेड हम ज़्यादातर ऊपर की तरफ ही देखेंगे। दूसरा मैं एक चीज़ और बता देता हूँ आपको, अगर आप निफ्टी फिफ्टी का चार्ट देखें तो निफ्टी फिफ्टी ने भी एक अच्छी खासी रैली हमें देखने के लिए मिली है। इसमें लगभग लगभग देखें तो उन्नीस हज़ार दो सौ से और बीस हज़ार, लगभग लगभग आठ सौ पॉइंट की रैली हमें इसमें मिल चुकी है। दूसरा, निफ्टी फिफ्टी अपने रेजिस्टेंस पे आ चुका है। अब कल के सेशन में अगर निफ्टी फिफ्टी नीचे की तरफ ट्रेड करेगा और बैंक निफ्टी ऊपर की तरफ ट्रेड करेगा तो कन्फ्यूजन क्रिएट हो सकती है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कल के लिए जब तक सेटअप क्लियर ना बन जाए, हमारा कुछ सेटअप समझ में ना आ जाए कल के सिनेरियो में, तब तक हम छोटी क्वांटिटी का प्लान लेके चलेंगे। तो मैंने दोनों चीज़ बता दी कि निफ्टी फिफ्टी अपने रेजिस्टेंस पर आ चुका है, क्योंकि दोस्तों जब मार्केट दोनों ही एक साइड में चलती हैं तो अच्छा मूवमेंट आता है। अब अगर निफ्टी फिफ्टी नीचे की तरफ ट्रेड करेगा और बैंक निफ्टी ऊपर की तरफ ट्रेड करेगा तो दोनों ही हो सकता है trap करें और ट्रेड लेने में हमें दिक्कतें आ सकती हैं। चलिए पहले हम देख लेते हैं कि आज के सेशन में हमने कहाँ कहाँ ट्रेड किए थे। दोस्तों आज का जो मैं अपना अपना सिनेरियो बनाया था, मेरा पहला प्लान था कि मार्केट जैसे ही आज के हाई के ऊपर सस्टेन करेगा या निकलेगा तो मैं ऊपर की तरफ ट्रेड ले लूँगा। पहला जो ट्रेड मेरा मैंने लिया था वो दस पाँच वाली कैंडल पे लिया था, यानी कि 410 के आसपास मैंने ट्रेड लिया था और 522 के आसपास का मैंने अपना टारगेट सेट किया हुआ था। लेकिन मार्केट कंसोलिडेट करते रही, उसके बाद जैसे ही नीचे निकली तो मैं ग्यारह पाँच की कैंडल पे लगभग लगभग निकल भी चुका था। इस इस ट्रेड में मुझे लॉस हो गया था। अब मैं वेट कर रहा था कि मुझे दूसरा सेटअप बनेगा तो मैं ट्रेड लूँगा। दूसरा सेटअप दोस्तों मैंने जो दूसरा ट्रेड लिया था वो लिया था ग्यारह पैंतीस की कैंडल पे। मार्केट जैसे ही इसके हाई पे दोबारा आया, यहाँ पंद्रह मिनट मार्केट रुकी और जैसे ही इसका हाई निकाला था फिर से मैंने चार सौ ग्यारह, चार सौ पंद्रह के आसपास ट्रेड लिया और इस कैंडल का तीन सौ तैंतीस के आसपास का मैंने एसएल रखा हुआ था। अब मार्केट यहाँ कंसोलिडेट करती रही, करती रही, करती रही। उसके बाद एक ये मूवमेंट आया, फिर मार्केट नीचे आ गई, मैंने यानी कि ये ग्रीन कैंडल ख़राब कर दी। जब ये ग्रीन कैंडल बनी थी तो मेरा, जब ये रेड कैंडल बन रही थी तो मेरा प्लान था कि मार्केट अब इसके हाई को निकालता है चार सौ सतहत्तर को, तो मैं यहाँ क्वांटिटी और ऐड करूँगा, और अगर इस ग्रीन कैंडल के नीचे आ जाता है तो मैं यहाँ से एग्जिट हो जाऊँगा, चाहे मुझे लॉस हो चाहे प्रॉफिट हो। दूसरा ट्रेड मैं इसमें निकल गया। दूसरे ट्रेड में मुझे ना प्रॉफिट हुआ ना लॉस हुआ, जो पहले ट्रेड का लॉस था वही था। तीसरा ट्रेड जो मैंने लिया दोस्तों वो इस कैंडल पे लिया, यानी कि ढाई बजे वाली कैंडल पे। मार्केट ने इस रेंज के ऊपर निकला, यहाँ सस्टेन करा, और जैसे ही इसके ऊपर निकला तो ट्रेड मैंने यहाँ ले लिया था। मैं भी ट्रेड भी दिखा दूंगा आपको अपने। अब मार्केट धीरे धीरे करके ऊपर जा रहा था। अब यहाँ मुझे डाउट होने लगा था, मार्केट ऊपर जाने में मेरे प्राइस बहुत धीरे धीरे बढ़ा रहा था, लेकिन नीचे आने में बहुत तेज़ी से घटा भी रहा था। मार्केट जैसे ही नीचे आया और ये पाँच सौ के आसपास आया तो मैं यहाँ निकल भी चुका था। ज़्यादा बड़ी मूवमेंट में सोच भी नहीं रहा था, छोटा सा ट्रेड लिया था, इसमें मुझे छोटा सा ही प्रॉफिट हुआ था। उसके बाद मार्केट यहाँ से यहाँ तक गया, लगभग लगभग पाँच सौ पचास से छः सौ बाईस तक, सत्तर पॉइंट मार्केट ऊपर तो गया, लेकिन यहाँ इसने कोई मूवमेंट हमें अच्छी खासी दी नहीं। दूसरा तीन बजे के आसपास, पौने तीन बजे के आसपास मैं कोई ट्रेड करता भी नहीं हूँ ज़्यादातर। चलिए मैं अपने ट्रेड दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए आज मेरे दो ही ट्रेड हुए, तीन ट्रेड हुए, जिसमें कि दो ट्रेड मैंने यहाँ लिए, पैंतालीस हज़ार तीन सौ की कॉल ली थी और एक ट्रेड जो लिया पैंतालीस हज़ार पाँच सौ की कॉल। ये दो ही ट्रेड मैंने आज लिए हैं। अब हम कल के सेशन में देख लेते हैं कि मार्केट हमें कल के सेशन में कहाँ ट्रेड दे सकता है। ये ट्रेंड लाइन तो दोस्तों रहेगी रहेगी, इसे मैं हटा देता हूँ। अब देखिए मार्केट अगर कल इस रेंज में ओपन होता है, ये देखिए मार्केट अगर कल इस रेंज में ओपन होगा तो मेरा कोई ट्रेड नहीं होने वाला है। कल इस रेंज में मार्केट अगर ओपन होता है तो मैं कोई ट्रेड नहीं लूँगा। ऊपर की तरफ पाँच सौ का लेवल है और नीचे की तरफ तीन सौ पचपन का लेवल है। अगर मार्केट इस लेवल पर आकर यहाँ आकर कोई प्राइस एक्शन बनाता है नीचे की तरफ और नीचे की तरफ तीन सौ पचपन को ब्रेक करता है तो मैं छोटी क्वांटिटी से नीचे की तरफ ट्रेड ले लूँगा, जो कि मेरा पहला टारगेट होगा आज का लो, यानी कि दो सौ पचपन, दो सौ तैंतीस के आसपास का। दूसरा टारगेट होगा चवालीस एक सौ, चवालीस दो सौ ग्यारह के आसपास का, यानी कि आज का लो और जो कल लास्ट एक जो क्लोजिंग है उसके आसपास के मेरे ये दो टारगेट हो सकते हैं। कंडीशन क्या होगी कि मार्केट चार सौ के आसपास ओपन हो और उसे नीचे ही सस्टेन करे, और जैसे ही तीन सौ पचपन को निकालेगा तो मैं नीचे की तरफ छोटी क्वांटिटी से ट्रेड लूँगा। ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ मैं छोटा प्लान कर रहा हूँ और ऊपर की तरफ नॉर्मल मेरी क्वांटिटी होगी।
दूसरा कंडीशन, मार्केट अगर 400 और 500 के आसपास ओपन होता है, यहाँ कहीं मार्केट ओपन होता है और यहाँ पहली 5-10 मिनट के कैंडल में कोई हैमर कैंडल बनाता है या पॉजिटिव कैंडल बनाता है या कोई रेंज बना के ऊपर की तरफ ब्रेकआउट करता है, तो मैं यहाँ ट्रेड लूँगा। यहाँ भी मेरी क्वांटिटी छोटी रहेगी, यहाँ मैं 110 क्वांटिटी लूँगा, यहाँ 50% क्वांटिटी ले सकता हूँ। और मेरा जो बेस्ट ट्रेड होगा दोस्तों वो यहाँ पर होगा कि मार्केट 500, ये मैं यहाँ इधर कर देता हूँ, मार्केट इस रेंज में 500 और 600, मार्केट इस रेंज में ओपन होता है कल और यहाँ सस्टेन करने के बाद ऊपर 622, 633 को निकालेगा, तो मैं ऊपर की तरफ ट्रेड लूँगा जिसमें मेरी 100% क्वांटिटी होगी। तीन, तीन जगह के सिनेरियो बताए हैं मैंने। पहला ट्रेड कहाँ पर हो हमारा हो सकता है 373, 400 और 355 के आसपास अगर मार्केट नीचे की तरफ ब्रेक करता है। यहाँ क्वांटिटी मैं 110 रखूँगा। अगर मैं 100 क्वांटिटी ट्रेड करता हूँ तो यहाँ सिर्फ मैं 10 ही क्वांटिटी ट्रेड करने वाला हूँ। वो भी कंडीशन होगी कि मार्केट यहाँ रुके उसके बाद नीचे ब्रेकडाउन करता है तो। दूसरी कंडीशन, मार्केट अगर यहाँ ओपन होती है, यहाँ ओपन होती है तो मैं 50% क्वांटिटी से ट्रेड करूँगा। 488, 522 इसके पास आसपास ओपन होती है, यहाँ को रेंज बनाने के बाद ऊपर की तरफ निकलती है तो मैं ट्रेड लूँगा, जो कि मेरा पहला टारगेट होगा आज की क्लोजिंग के आसपास का। मेरा जो बेस्ट ट्रेड होगा वो होगा 500 और 600 के बीच में मार्केट ओपन हो और ऊपर 622, 633 को निकालती है तो हम ऊपर की तरफ 100% क्वांटिटी से ट्रेड देखेंगे, जो कि मेरा पहला टारगेट होगा 755 का और दूसरा टारगेट होगा 822 के आसपास का। ऊपर के छोटे छोटे टारगेट लेके चलेंगे दोस्तों, क्योंकि मार्केट ने एक अच्छी खासी रैली दे भी दी है। हो सकता है मार्केट यहाँ पे कल सस्टेन कर जाए, रुक जाए, उसके बाद परसों यानी कि एक्सपायरी वाले दिन हमें अच्छी खासी मूवमेंट देखने के लिए मिले। I hope दोनों ही सेटअप समझ में आ गए होंगे आपको। चलिए मिलते हैं कल की वीडियो में दोस्तों। और दोस्तों मैं फिर से कहूँगा, कल थोड़ा सावधानी से ट्रेड करें, कल हो सकता है मार्केट trap भी कर सकता है। चलिए मिलते हैं दो-, दोस्तों कल की वीडियो में। धन्यवाद।